जी शाजी मैंने आपको ये बताना था आपको ये बताना था कि मैं यूट्यूब पे और टिक टॉक पे ना आपको देखती रहती थी रमजान से फिर मैंने आपको फेस्बूक पे एड़ किया फिर मैं टिक टॉक पे आपकी वीडियो देखती रही देखती रही उससे मुझे पिर जो हुआ कि यह मनी मेडिटेशन जो आपने बताई थी हमारे हालात बहुत ज्यादा खराब थे मेरे हैस्बेंड कोई काम भी नी करते थे यानि कि हम जुएंट फैमली में रहते हैं तो हैस्बेंड कोई काम नी करते थे तो बस यही tension ہوتی تھی. कभी किसी से 10 रुपे माँगो. कभी किसी से 20 रुपे मांगो. कोई काम भी हमारा चलता नहीं था. तो वो मैं जब बड़ी इदाने वाली थी. एक बनेट. उसे कुछ टारेक महीन आठाब. एक बनेट. जैने कि इनतहा यह है कि 10 रुपए 20 रुपए literally मांगते थे किसी से पूछ रहा हूं बाजी यह जी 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 ठीक है तो शाजी फिर अजारा को एक मिनिट एस्टर जारा देख लें मैं जो कहता हूं ना यह है दिस इस दिस इस वाई दिस इस वाई वी नीड़िट दा फ्री क्लेनिक यह बोले बाजी बोले बोले जी शाजी मैं मुझे किसी ने कोई वजीफा नहीं दिया था किसी से मेरी तब तक कोई बात नहीं थी क्योंकि मुझे समझ नहीं आरी थी मेरी इतनी एजुकेशन नहीं थी मुझे कुछ समझ नहीं आरी थी क्या आप से कैसे बात होगी या नंबर आपके नंबर भी मैंने सेफ करके वर्ट सेप में हो गई लेकिन मैं कितने सवाल करती मुझे आंसर नहीं मिलता था मैसेज करती थी मुझे आंसर नहीं मिलता था फिर मैंने मनी मेडिटेशन ली एक दिन मैंने रात को ली और अगले दिन सुबा मेरे हजबन को उनके भेनोई न है तेस्ट मोनी ये यração और तर उस थरह उसे हमारा काम यानिके कभी एक लाग आर है कभी ऐसी हजार आ रहा है यानिके काम तो उनका हो रहा था लेकिन हमारे पास पैसे थे हमारे पैसे आहरे थे हमारे पास झाल पैसे हूते ही नहीं थे क्याब बात